तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मटर की पूड़ी की रेसिपी। वैसे तो ये बहुत तरीके से बनाए जाते हैं, पर मैं जिस सिंपल तरीके से ये पूड़ी बनाती हूँ ना, वो तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत जल्दी बन जाती हैं ये पूड़ियाँ और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मटर पूड़ी बनाने के लिए 300 ग्राम मैंने फ्रेश मटर ली है, इनको पानी से धुल लिया है। अब हम गैस पर पैन रखेंगे, इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच तेल। तेल हल्का गर्म हो गया है तो हम इसमें डाल रहे हैं तीन से चार लहसुन की कलियां। अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो इसे स्किप कर दीजिएगा। कुछ टुकड़े मैंने अदरक की ली है, दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना कम या ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो। इनको हल्का भून लेंगे। कुछ सेकेंड्स भुनने के बाद हम इसमें ये हरे मटर डाल देंगे और इनको भी थोड़ी देर भून लेंगे। थोड़ी देर भुनने के बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। मैंने इसमें एक चौथाई कप पानी डाला है। आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक डालने से मटर जल्दी गल जाएंगे और इनमें टेस्ट भी आ जाएगा। तो अब हम इनको ढककर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट पकाने के बाद देखिए मटर अच्छे से गल चुके हैं। इनमें थोड़ा पानी रह गया है तो हाई फ्लेम पर हम इनको तब तक पकाएंगे जब तक ये पानी सूख न जाए। और देखिए इनको हमने एक मिनट तक पकाया है, ये ड्राई हो चुके हैं। तो अब हम इनको ठंडा होने के लिए रख देंगे। और अब हम लेंगे मिक्सर जार, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और एक चम्मच सौंफ। सौंफ का फ्लेवर पूड़ी में बहुत अच्छा आता है तो आप इसे ज़रूर डालिएगा। और अब हम इसमें ये मटर डाल देंगे। इस तरह से मटर को भून कर लेने से इनका पेस्ट नहीं बनता है और मटर दरदरे रहते हैं तो खाने में अच्छे लगते हैं। तो चलिए अब हम इनको पीस लेते हैं और इनको हम पल्स में चलाकर पीसेंगे जिससे कि ये दरदरे हो जाएं। देखिए इस तरह से इनको हमने बाउल में निकाल ली है। और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच हींग, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इनको हम अच्छे से मिला लेंगे। चाहे तो आप इसमें चाट मसाला पाउडर, धनिया पाउडर या चटपटा टेस्ट के लिए थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। पर एक बार इस तरीके से कम मसालों में बनाकर देखिएगा, इसमें मटर का टेस्ट आएगा, मसालों का नहीं। सभी चीज़ों को मिलाने के बाद देखिए ये अच्छे से बाइंड हो रहे हैं। तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और पूड़ी के लिए आटा तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हम ले रहे हैं दो कप गेहूं का आटा, आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और एक टेबल स्पून ऑयल। इनको अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इनका आटा गूँथ लेंगे। यहाँ पर हमें आटे को सख्त नहीं गूँथना है, मुलायम रखना है, जिससे पूड़ियाँ हमारी फटेंगी नहीं और तलते समय स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगी। तो आटे को हम अच्छे से नीट करते हुए गूँथ लेंगे।
और थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे चिकना कर लेंगे। और अब हम इस आटे को थोड़ी देर रेस्ट के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो गया है, आटा अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इसमें से लोई तोड़ेंगे पूड़ी के बराबर और इसे रोल करके बीच में अंगूठे से दबाते हुए इसे इस तरह से कटोरी की तरह बना लेंगे और इसमें हम ये मटर की फिलिंग भरेंगे और सभी तरफ से उठाते हुए इसे अच्छे से पैक कर लेंगे, जैसे हम कचौड़ी बनाते हैं। देखिए इस तरह से 12 से 13 पूड़ियाँ भरकर हमने तैयार कर ली है। अब चलिए हम इसे बेल लेते हैं। इसकी साइज़ छोटी या बड़ी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने इसे पतला बेला है और साइज़ पूड़ी के बराबर रखा है। और दोस्तों, अगर आपको कम तेल का खाना पसंद हो तो इस तरह से बेलकर आप इसके पराठे भी बना सकते हैं। कुछ पूड़ियाँ हमने बेलकर तैयार कर ली है। तो चलिए अब हम इनको तल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। पहले तेल को हाई गरम रखिएगा और जब पूड़ी अच्छे से फूल जाए तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दीजिएगा। इस तरह से हमारी एक एक पूड़ियाँ बहुत अच्छे से फूलेंगी। नरम पूड़ियाँ पसंद हो तो हाई फ्लेम पर फ्राई करिएगा और कचौड़ी जैसी खस्ता पूड़ियाँ खानी हो तो आप इनको मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर तक फ्राई करिएगा। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारी एक एक पूड़ियाँ एकदम फूली फूली बनी हैं। और इन पूड़ियों को आप बिना किसी चीज़ के चटनी, अचार या चाय के साथ भी खाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों, एक बार मेरे तरीके से ये मटर की भरवा पूड़ी बनाकर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।